बात करेंगे हम के हमने कैसे डिफ्रेंशियेट करना है बीट्वीन कुशिंग सिंड्रोम कॉस्ट बाइ पिचुट्री अडिनोमा देट प्रोड्यूसेज एक्टोपिक सोर्स सो ये डिफ्रेंशियेशन करने के लिए हमने हाई डोस 24 48 आवर डेक्जा मिथासोन स्प्रेशन टेस्ट करना है इसके लिए हमने 2 मिली ग्रेम आई वी डेक्जा मिथासोन देना है फार 48 आवर्स एवरी आफटर 6 आवर्स तो हमने जब IV 2 मिलीगरेम डेक्जामीतासोन एवरी 6 आवर्ली हमने दिया फार 48 आवर्स तो हमने हर 24 आवर्स के बाद जुरिनरी फ्री कार्टिसोल भी मेज़र किया और S.T.H. लेवल्स भी मेज़र किये तो अगर CTH level suppress हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि दो साइट है कुशिंग सिंड्रोम का कास है जो वो CTH production है बाइदा पिचिट्री एडिनॉमा वाइल अगर एक्टोपिक CTH production है तो CTH levels जो हैं वो suppress नहीं होंगे इसके लवा हम CRH stimulation जानी Depois कार्टिकोट्र ट्रॉफिन रिलीजिंग हार्मों 还有 का carbon कर्टिकोट्रोफिन रिलीजिंग हार्मों तो इससे 20% तक इंक्रीज होगा in the ㅁएड हीड़ेज लेवल तो अगर इस तरह होता है तो इसका मतलब है C-R-A Stimulation Test positive है और यह सीन होता है इनके साफ S-E-T-H produced by the pituitary adenoma leading to Cushing syndrome जबकि अगर यह test अगर negative है तो इसका मतलब है कोई ectopic production है S-E-T-H की और इस तरह Cushing syndrome ectopic S-E-T-H production की वया से हो रहा है So this is all about how to differentiate between S-E-T-H produced by the pituitary or ectopic source Thank you